अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी अचारी मिर्च बनाने की रेसिपी लाई हूँ। अगर आप भी रूटीन की वही सब्ज़ी दाल गोश्त खा खा के बोर हो चुके हैं और कुछ नया खाने का मूड हो जो कि आसानी से भी बन जाए मिनटों में झटपट से, तो आप ये मिर्चें ज़रूर बना कर देखिए। सालन की तो हो जाएगी छुट्टी जब आप बनाएंगे ये वाली मिर्च, और बहुत ही मज़े की लगती है। इससे आप अपना पूरा खाना भी खा सकते हैं। अचारी फ्लेवर के साथ एक मुनफरिद सा जायका होता है इन मिर्चों का। और वैसे भी मिर्चों की पहले भी मैं काफ़ी सारी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन जो कि अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको बेहद पसंद आई है। तो मैं उम्मीद करती हूँ इंशाअल्लाह ताला आज की ये रेसिपी भी आप सबको बेहद पसंद आएगी। तो यहाँ पर रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए एक पाव मिर्चें ली है, यानी कि 250 ग्राम मिर्चें हैं हमारे पास, मोटी वाली मिर्चें। और इसे सबसे पहले आपने अच्छी तरह से वॉश करना है। इसके बाद बीच में इस तरह से कट का निशान लगाना है। तो यहाँ देखिए, बस इस तरह से कट का सभी मिर्चों में मैं निशान लगा लेती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ इसका अगला प्रोसेस हमें क्या करना है। तो यहाँ पर देखिए, सभी मिर्चों में मैंने कट का निशान लगा लिया है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर अमचूर पाउडर, यानी कि पिसी हुई आम की खटाई भी इसे कहते हैं, अमचूर पाउडर भी कहा जाता है। तो मैं यहाँ पर इसका डेढ़ चम्मच डाल गई हूँ, बड़े वाले चम्मच हैं ये। इससे ज़रा खटाई इसमें अच्छी बन जाती है और जायका भी अच्छा आता है मिर्चों में। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। इनको मज़ीद और चटपटा बनाने के लिए चाट मसाला पाउडर आधा टेबल स्पून, नमक नमक भी मैंने आधा टेबल स्पून लिया है, या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा, लेकिन कम डालिएगा क्योंकि जो मैंने चाट मसाला और अमचूर पाउडर डाला है उसमें भी नमक पहले से मौजूद होता है। हल्दी पाउडर आधा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर एक छोटा चम्मच। ये तीखा नहीं होता है, बस इससे कलर खूबसूरत आता है। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर। मेरा होममेड घर का पिसा हुआ धनिया पाउडर है ये, एक टेबल स्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है। और अब इन सब मिर्चों को इस तरह से ट्विस्ट करेंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से सभी मिर्चों के ऊपर लग जाए। तो ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हमने यहाँ पर लहसुन लिया है। ये देखिए, लहसुन मैंने यहाँ पर दो पोती लहसुन की ली है और इस तरह से अब मैं इसे चॉप कर लेती हूँ। ये देखिए, लहसुन ज़रूर डालिएगा, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो चलिए पकाना शुरू करते हैं। इसके लिए मस्टर्ड ऑयल लेंगे। थ्री फोर्थ कप मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। पहले से अच्छी तरह से गर्म कर लेते हैं। मिर्चों का जो असल जायका आता है वो इसी ऑयल में आता है, अचारी फ्लेवर आता है और अचारी मिर्चें हैं तो इसीलिए इसमें मैंने सरसों का तेल इस्तेमाल किया है। एक चम्मच राई दाना, और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा और दो चम्मच सौंफ के डालेंगे। इसी तरह से साबुत सौंफ आपने लेनी है, आप चाहें तो दरदरा सा पीस के भी ले सकते हैं। दो चम्मच सौंफ के डालने हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसका। आधा चम्मच कलौंजी डालेंगे और सभी मसालों को अच्छी तरह से कड़कड़ा लेते हैं। अब इसमें लहसुन शामिल कर देंगे जो मैंने बारीक चॉप करके रखा था। तीन टेबल स्पून इसमें लहसुन के चले गए। तो मैंने आपको जो दिखाया इसमें दो चम्मच थे, लेकिन ये बड़े चम्मच थे, तीन चम्मच के करीब लहसुन गया इसमें बारीक चॉप किया हुआ। और इसके बाद हम इसमें मिर्चें डाल देंगे जो मसाला लगा के हमने रखी थी। बहुत ही चटपटी मज़ेदार ये मिर्चें बनती हैं, मज़ा आ जाएगा आपको जब आप ये मिर्च बनाकर खाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जितनी भूख है उससे ज़्यादा आप खाना खाने पर मजबूर हो जाएंगे। अब मिर्चों को हम यहाँ पर इस तरह से चम्मच लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। बस बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई कीजिएगा, वरना इनका जो क्रंच होता है वो ख़त्म हो जाता है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। मिर्चों को 50% ही हमने अच्छी तरह से फ्राई करना है। जब तक इस पर हल्का सा कलर नहीं आ जाता है तब तक हम इन्हें अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। गैस का फ्लेम मैंने हल्का रखा है, हल्की आंच पर मैं इनको पका रही हूँ। और मसाला आप देखिए इसका कितना चटपटा शानदार सा लग रहा है। बहुत ही आसान सिंपल सी रेसिपी है। पकाने का जो टाइम है वो दो से तीन मिनट मुश्किल से लगते हैं और ये मिर्चें बनके तैयार हो जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए बस इस तरह से मैं इसे कंटिन्यूसली चम्मच चलाते हुए पका रही हूँ। और आपने देखा इसमें चीरा हमने लगाया मिर्चों में कट का निशान, तो ये ऑयल में जाने के बाद जो छींटे आते हैं वो भी नहीं आते हैं और ये इजीली बच्चियाँ भी बना सकती हैं। जो बिगनर्स हैं, जो कुकिंग सीख रही हैं, तो वो भी आसानी से ये वाली मिर्चें बना सकती हैं। अब इसमें लीमू का रस मैं डाल रही हूँ, इसको बहुत ही ज़्यादा चटपटा चटखारेदार बनाने के लिए। इसमें बड़े साइज़ के दो लीमू मैंने लिए हैं और इसका रस डालेंगे। इससे ये फ़ौरन खट्टी हो जाएंगी और जब तक इसमें चटपटापन नहीं होगा तो ये अच्छी नहीं लगेंगी। लीमू आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में भी डाल सकते हैं इनको चटपटा बनाने के लिए। तो यहाँ देखिए बस अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये बहुत ही मज़ेदार सी मिर्चें हमारी तकरीबन बनके तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए मसाला आप देखें कितना ज़बरदस्त सा बना है इनका। तो चलिए गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और डिश आउट कर लेते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने मिर्चों को डिश आउट कर लिया है और कलर भी देखिए कितना खूबसूरत है मिर्चों का। और मसाला देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। जब आप खाना खाने बैठेंगे तो यकीन कीजिए आप एक रोटी की जगह दो खा जाएंगे, आपको इतनी मज़े की लगेगी ये। और आप इसे दाल चावल के साथ साइड डिश के तौर पर भी बना सकते हैं, सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, या फिर आप इसे सुबह नाश्ते में पराठे के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती हैं ये मिर्चें। तो इस तरह से बनाकर आप इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं। इन मिर्चों को आप पंद्रह दिन के लिए बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं और आप इसे इजीली जब दिल चाहे आप निकाल के खाइए, इंजॉय कीजिए। I hope कि आप सबको मेरी आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट रेसिपी के साथ।